So hello friends what's up, क्या हाल चाल। तो आज हम फिर से खेलने वाले हैं, बैकग्राउंड देखकर आप सब समझ ही चुके होंगे कि आज हम खेलने वाले हैं GTA 5। एंड भाई GTA 5 में आज मैं आप सबको एक सरप्राइज देने वाला हूँ, एक दुख की खबर भी देने वाला हूँ। हमारा वो जो आ, सोना था वो हमने जो चोरी किया था वो हमने लेस्टर ने बेच दिया है एंड उसी पैसों से हमने एक एयरपोर्ट का जगह खरीद लिया है जहाँ से हम अपना हमारा एयरलाइंस का एयर एक्सपोर्ट इंपोर्ट करा पाएंगे। उसके साथ हमने और भी कुछ किया है। हमने एक सॉरी पहले एक काम करता हूँ, मैं गेम पे घुस जाता हूँ, उसके बाद एक्सप्लेन करता हूँ तो इजी होगा आप सबको समझने के लिए, ठीक है। तो पहले गेम पे घुसते हैं, चलो। तो चलो हम घुस चुके हैं एंड हमारा माइकल चाचा ये रहा, बनियान सोने ही जा रहा था। सो, आप सब इसका हालत देख ही पा रहे होगे। हाँ भाई देख रहे हो क्या हालत करके बैठा हुआ है। एंड और एक चीज देखो ना, जिमी है घर के अंदर, ओके, ना इसका बीवी है ना इसका बेटी है। तो हाँ रात का टाइम चल रहा है तो उनको घर पे ही होना चाहिए था, बट वो नहीं है। इसका मतलब वो, हाँ आप सब सभी समझ रहे हो, वो लोग घर छोड़ के चले गए हैं। माइकल के साथ कुछ योगा क्लास में कुछ गलती हो गया था इसके साथ, आ, इसका बीवी का, सो वो घर छोड़ के चला गया। एंड जिमी ने भी हमारे साथ धोखा किया, उसने हमारा मॉडिफाई वाला कार्ड ले लिया, चुरा के ले गया एंड थोड़ा सा, बहुत सारा, थोड़ा सा नहीं बहुत सारा पैसा ही बैंक से कट गया, मतलब हैक करके ले लिया, ठीक है। सो वो वाला दिक्कत नहीं है, वो हमारा बेटा है, सो वो तो कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, ज़रूर ले सकता है, वो हमारा बेटा है। बट यही बुरा लगा कि भाई ना यार ऐसा करना सही नहीं था, छोड़ के चले गए। सो अभी तो माइकल चाचा बहुत दुख में है एंड उसको uh, उसका बीवी बोला है कि तुम एक काम करो, जितना हो सके सुधरने का कोशिश करो, इतना दिमाग गर्म नहीं चलेगा ना। सो, यही कर रहा है माइकल चाचा हमारा, अभी एफबीआई के लिए काम कर रहा है। एंड वो वाला एपिसोड मेरे पास है बट मैं आप सबको दिखा नहीं पाऊंगा because उसके अंदर एक इशू हो गया जो यूट्यूब अभी कॉपीराइट क्लेम करके बंद कर रखा है, उस वीडियो को इनविजिबल करके रखा हुआ है। सो, अभी मैं दिखा नहीं पाऊंगा आप सबको, बट इन फ्यूचर अगर कभी भी वो मेरा क्लेम रिटर्न हो गया सो मैं आप सबको दिखाऊंगा, ठीक है। तो पहले चलो आज का एपिसोड स्टार्ट करते हैं। सो सो जाते हैं एक मिनट, क्योंकि सुबह उठना है ना। तो चलो हो चुका है सुबह एंड हमारा माइकल चाचा तो उठ गया है एंड मुझे लगता नहीं है भाई सुबह हुआ है, देख के आता हूँ रुको। नहीं भाई कुछ जल्दी उठ गया है, मतलब समझ रहे हो, आ, बीबी चला गया तो दुख के मारे नींद ही नहीं आ रहा इसको। तो जो भी हो मैं सुबह मिलता हूँ आप सबको।
The next day.
तो चलो हम उठ चुके हैं सुबह एंड सुबह नहीं भाई करीब करीब दस बजे उठा है बंदा, एक बार सोया है तो दस बजे उठा है, ऐसा ही कुंभकर्ण है ये। तो पहले चलो ड्रेस चेंज कर लेता हूँ, मिलता हूँ ड्रेस चेंज करने के बाद।
तो चलो हम तो सूट अप करके रेडी हो चुके हैं। हाँ भाई कुछ अलग ही लुक लग रहा है ना माइकल का। हाँ मैंने ऐसा सूट अप क्यों किया है मैं बताता हूँ। सो जब हमारा एयरपोर्ट में वो एयरपोर्ट का जगह हमने खरीदा था लेस्टर के साथ, तो हमने जब देखा कि जिमी हमारा कार लेके चला गया है एंड एक खटारा वाला कार देके गया है, सो भाई हमें तो स्टेटस मेंटेन करना है ना। सो हम थोड़ा जेंटलमैन बनने वाले हैं। सो पहले लुक चेंज कर लिया, उसके बाद करा कि हमने एक सुपर बाइक ऑर्डर किया था, जो पैसा था उससे एक सुपर बाइक ऑर्डर किया था जापान से, जो अभी आ चुका है, बट मैं उसका नाम नहीं बताऊंगा, डायरेक्ट आप सबको दिखाऊंगा, ठीक है। सो प्लीज थोड़ा थम के बैठिए। एंड उसके साथ धीरे धीरे हम कम करते रहे एंड और भी पैसा जम गया। सो और एक कार हमने इंपोर्ट कराया है एंड जिस कंपनी से हम इंपोर्ट करा रहे थे उस कंपनी का जो बॉस है, मतलब उस कंपनी का जो ओनर है, उसने हमारे साथ डायरेक्ट कांटेक्ट किया एंड उसने बोला भाई माइकल अभी तो यार लॉस एंजल लॉस सैंटोस का एयरपोर्ट का हर एक जगह बुक हो चुका है। हाँ डगन बॉस में एक बुक किया है, मुझे अभी अभी न्यूज़ आया। सो प्लीज़ हम क्या तुम्हारे साथ बंटवारा कर सकते हैं, मतलब फिफ्टी फिफ्टी? तो हमने बोला है हाँ ज़रूर, क्यों नहीं, हमारे पास तो अभी तो कोई एयर प्लेन या कुछ जगह नहीं है। सो हमने क्या किया, हमने बोला है सिर्फ आप इंपोर्ट का खर्चा बाद दे देना, ठीक है, एंड हम आपको यूज़ करने देंगे वो एयरप्लेन, मतलब सॉरी एयरपोर्ट का जगह, ठीक है। सो उन्होंने डील कर लिया है एंड अभी तो हम लोग अच्छे दोस्त बन गए हैं। वो भी कुछ कम नहीं है, वो बिजनेसमैन बहुत बड़ा बिजनेसमैन है। सो मैं आप सबको अभी मिलाने वाला हूँ उससे। पहले काम करता हूँ, सुबह का जूस पी लेता हूँ, इससे हमें क्या होगा थोड़ा। एंड अभी जेंटलमैन बनने के लिए माइकल थोड़ा ड्रिंक श्रिंक छोड़ रहा है एंड कुछ बॉडी मेंटेनेंस भी कर रहा है। सो पहले चलो हम हमारा सुपर बाइक आप सबको दिखाते हैं। तो हाँ एक कैसा ऑड लगेगा ना, तो ठैन ठहरा, हाँ दूर से लुक लगा है क्या, वो हायाबुसा, यस एक हायाबुसा है जो हमने जापान से ऑर्डर किया है। ये I think Suzuki G S X one three hundred है, जो भी हो, ऐसा ही कुछ मॉडल है इसका। एंड आप सब देख ही पा रहे हो, मैं एक ओवरलुक दे देता हूँ, रुको सामने लेके जाके, बट इसको नहीं ले जाएंगे हम एयरपोर्ट, क्योंकि भाई आ, कुछ गलती हो जाएगा अगर एयरपोर्ट ले जाएं। भाई इसका बहुत तेज स्पीड है, इसलिए मैं इसको ले ले जा रहा हूँ अभी। तो पहले यहाँ पे रखता हूँ, लॉक कर देता हूँ। तो देखो भाई क्या लुक लग रहा है। मैं अभी भी इसको मॉडिफाई कराऊंगा, मैंने थोड़ा बहुत तो मॉडिफाई कराया है, बट अभी भी बहुत सारा मॉडिफाई बाकी है। इसका कलर मैं थोड़ा वो ऑरेंज कलर का मॉडिफाई दूंगा, ठीक है, मैं आप सबको दिखाऊंगा। एंड इसका टॉप स्पीड भी मैं आपको दिखाऊंगा एयरपोर्ट में घुस के। तो बट अभी तो हम जाएंगे एयरपोर्ट, क्योंकि भाई वहाँ पे हमारा न्यू जो कार है हमने इंपोर्ट कराया है कैलिफोर्निया लंदन से, सो वो तो आ चुका है। एंड वहाँ पे हमारा दोस्त भी है, मतलब बिजनेस पार्टनर दोस्त भी है, वो हमसे मिलना चाहता है। सो हम जा रहे हैं वहाँ पे, इसलिए मैंने ऐसा ड्रेसअप किया है। बट मैं अपने कोई भी कार वगैरह नहीं ले जा रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे जाके वो कार भी ले आना है। सो एक कार छोड़ देना मतलब बहुत महंगा पड़, पड़ जाएगा। सो पहले मैं एक काम करता हूँ, एक कैब बुला लेता हूँ, रुको। तो चलो हमने तो कैब बुला दिया है एंड देखते हैं कब तक आता है ये कैब हमारा। आई थिंक यहाँ से इस तरफ से वो रहा, वो रहा हमारा कैब। नहीं वो कैब नहीं है ब्रो, वो रहा, सॉरी सॉरी, ये रहा कैब। तो चलो एज अ पैसेंजर ही घुसेंगे क्योंकि हमें कोई धमाल नहीं करना है। तो हम मिलते हैं।
So where do you want to go?
ओके हम एयरपोर्ट जाएंगे ब्रो, तो थोड़ी देर रुक जाओ, मैं एक बात बोलता हूँ, देरी लगेगा, बहुत दूर है। सो मिलते हैं एयरपोर्ट के पास।
Sorry, man. This is the limit.
Okay तो चलो हम पहुंच चुके हैं एयरपोर्ट, बट ये बता रहा है कि ये एयरपोर्ट के अंदर नहीं जा पाएगा क्योंकि ऐसा कोई पास नहीं है इसके पास। सो अभी देखते हैं, नॉर्मल सा कार चुरा लेते हैं क्योंकि हमें तो जाना है एयरपोर्ट के अंदर। सो वो वाला जो फोर व्हीलर आ रहा है मैं वही उठा रहा हूँ। सामने पुलिस का कार है क्या?
Like reality show shit. But I need this. Fuck you dumb fuck. What is this shit?
Okay So पहले एक काम करता हूँ, <laughs> मेरे पीछे भाग रहा है वो, उसको पता भी नहीं है मैं कौन हूँ। ओके मेरे पीछे पुलिस लगा है, पहले इसको लॉस कर लेता हूँ, उसके बाद आप सबसे मिलता हूँ। सो चलो हम तो घुस चुके हैं, हमारे एयरपोर्ट के पास ही आ चुके हैं एंड पुलिस को भी लॉस कर दिया। भाई गलती सीन हो रहा था पुलिस को लॉस करना। सो आहिस्ता आहिस्ता घुसना होगा, देखते हैं ये हमें एंट्रेंस देते हैं या नहीं। एंट्रेंस तो देना चाहिए क्योंकि हमारा तो खरीदा हुआ है। सो और भी पास जाते हैं। ओके नहीं दे रहे हैं क्या यार, कुछ गलत ही सीन हो रहा है। यहाँ से जाना है क्या? अरे कोई नहीं है भाई, तोड़ के ही चले जाते हैं। चलो तो ये जो कॉल कर रहा है बार बार, ये है स्टीव, ये भी एक एफबीआई का एजेंट है एंड हमारा जो दोस्त है एफबीआई का, उसका नाम है डेव, वही हमारा दोस्त है एंड वही हमें ये काम वगैरह देता रहता है। सो पैसे दे रहा है बट कुछ अलग ही काम करा रहा है। सो पहले मैं वहाँ पे चलता हूँ, रुको मुझे रास्ता तो ठीक से याद है, देखते हैं। हाँ इसी रास्ते से जाना है मुझे, इस तरह भी होना चाहिए। हाँ चलो सीधा। वो देखो भाई साहब, ओ my God यार, पहले पार्क करा लेता हूँ। देख रहे हो यार, नहीं ये मेरा कार नहीं है, सो लॉक करने का जरूरत नहीं है। सो भाई लोग आप तो देख रहे हो कितने ज्यादा सिक्योरिटी लेके आया है ये, मतलब भाई देखो यार फुल स्क्वाड लेके आ गया है यार। देखो मैं थोड़ा भाग के दिखाता हूँ। आई थिंक कोई प्लेन लैंड हो रहा है भाई, कैसे लैंड कर रहा है देखो, फट ना जाए ये। सो वो तो पहले मैं अपना लैम्बोर्गिनी देखूंगा यार। ये है लैम्बोर्गिनी उरुस जो मैंने मंगाया है बाहर से, एंड ये है मेरा वो एयरपोर्ट का गराज है, ठीक है। ये रहा भाई गोल्डन कलर का फुल्ली मॉडिफाइड व्हील्स, देख रहे हो फुल्ली मॉडिफाइड है, बट हमें लेने के पहले उससे बात करना होगा। पहले मैं दिखाता हूँ भाई, देखो कार्गो प्लेन से आया हुआ है। ओ भाई साहब क्या कमाल का गार्ड लेके बैठा हुआ है यार। ओहो अच्छा, ये लॉस एंजलिस से कुछ कार्स इंपोर्ट कराने वाला था एंड यही कार्स ये थोड़ा थोड़ा करके इंपोर्ट कराया है। ओके ये एक बाइक ले आया है, ये अभी तो ले आया है, एंड और भी कार्स आई थिंक आने वाला है इसका। तो पहले मैं चलो इससे बात कर लेता हूँ। भाई साहब मतलब एक को मारूंगा ना तो छल्ली कर देंगे। ओ भाई साहब व्हाट द, भाई इतने गार्ड क्या है, माफिया है क्या तू? भाई देख रहे हो वहां पे स्नाइपर लेके बैठे हुए हैं वो लोग, एंड देख रहे हो कोई हमारे तरफ देख भी नहीं रहा है, मतलब कितना ज्यादा ही तगड़ा गार्ड लेके बैठा हुआ है। मतलब देखो अपने मैनेजर को भी गार्ड दे दिया है, बंदूक दे दिया है। तो चलो मैं इससे बात कर लेता हूँ, उसके बाद आप सबसे मिलता हूँ। तो चलो इसके साथ तो हमारा बात हो चुका है एंड ये बोल रहा है भाई बहुत अच्छा लगा है इसको मेरे साथ दोस्ती करने में, एंड ये बोल रहा है ये और कुछ दिन रहेगा एंड ये सिर्फ मुझसे मिलने आया है। एंड मैंने पूछा भाई इतने सारे गार्ड्स क्यों, पहले यहाँ से निकल जाता हूँ, इतने सारे गार्ड्स क्यों? सो इसने बोला है कि भाई देखो हम तो ठहरे बिजनेसमैन एंड हम बहुत महंगे महंगे गाड़ी इंपोर्ट कराते हैं। एंड कुछ ही दिनों पहले जब ये बाहर था, मतलब आई थिंक ये लॉस एंजलिस बताया अभी नाम, एंड लॉस एंजलिस से जब ये गया था एंड वहाँ से जब ये uh, कुछ क्या बोला, कुछ uh, बहुत हाई प्राइस का कुछ कार्स इंपोर्ट करा रहा था, वो भी एक नहीं सिक्स स्पोर्ट्स कार्स थे। एंड वो जब इंपोर्ट कर रहा था तब कोई गैंग आके वहाँ से उठा ले गया। एंड आप सबको पता ही है लॉस एंजलिस जो भी हो वो वहाँ से इंपोर्ट कराने वाला था, तब कोई गार्ड नहीं था, सिर्फ एक वो वाला ये वाला मिलिट्री कार था, ट्रक था। सो एज यूजुअल एक्सप्लोर करके वो ले गए। सो इसलिए अभी ये फुल्ली गार्ड लेके चलता है एंड कोई डरने वाला बात नहीं है, ये कुछ नहीं करेंगे जब तक ये कुछ कमांड नहीं देगा एंड हमें तो कुछ नहीं करेंगे। तो भाई देख रहे हो पीछे कोई रॉयल रॉयस का अलग ही मॉडल है इसके पास, पीछे देखो यार खड़ा है एंड अभी भी बात कर रहा है, क्योंकि अभी खड़ा है ये क्योंकि इसका कुछ आने वाला है डिलीवरी। सो, इसने बोला तुम चले जाओ, मैं तुमसे बाद में कोई होटल वगैरह में मिलता हूँ। अभी तो ये कुछ दिनों रुकेगा क्योंकि और भी ट्रक्स एंड और भी कार्स आने वाला है। ये लॉस एंजलिस से अभी 12 कार्स लेने वाला है एंड जल्दी मैं और एक कार इंपोर्ट करने वाला हूँ। सो आई थिंक इससे फिर से मुलाकात हो जाएगा। एंड क्या न्यू कार्स इसने फिर से मंगाया है मैं वो भी देख लूंगा। लॉस सैंटोस से क्या लेने वाला है भाई ये। तो चलो एक मिनट, मैं पहले इसका थोड़ा चेक कर लेता हूँ, ठीक है, उसके बाद आप सबको व्यू भी दे दूंगा इसका। ओके तो चलो, एक प्रॉब्लम हुआ था कि भाई इसका स्पीड मुझे थोड़ा कम लग रहा था, तो मैंने आ, हमारे दोस्त बिजनेसमैन से बात किया, उसने बोला है ये नया नया खरीदा हुआ है ना, सो मुझे इसको अलग से मॉडिफाई कराना होगा इसकी स्पीड गियर्स अनलॉक करने के लिए। सो मैंने बोला वो कोई बात नहीं है, पहले मैं इसको आ, बाद में बेनी के पास ले जाऊंगा एंड अनलॉक करा लूंगा। भाई पहले लुक देख लो यार, क्या लुक लग रहा है, ओ हो हो, गोल्डन कलर, वो भी देखो भाई कुछ अलग ही मेटालिक कलर है इसका। एंड uh, अभी एक uh, चलो सिनेमैटिक व्यू हो जाए। तो चलो कैसा लगा सिनेमैटिक व्यू आप सब मुझे कमेंट करके बताना। एंड नेक्स्ट कार क्या इंपोर्ट कराया जाए वो भी मुझे बताना। पहले चलते घर भाई, बहुत देर हो चुका है एंड हमें लगता है स्टीव जो हमें बार बार कॉल कर रहा है, कुछ गलत ही मिशंस है हमारे लिए। सो, पहले चलते हैं घर, मार्क करते हैं। सो, चलो अभी चलते हैं घर पे। तो भाई हमें तो टू थर्टी एट माइल्स जाना होगा। सो, मैं आप सबको मिलता हूँ घर पे अपने लैम्बोर्गिनी उरुस के साथ।
सो, चलो ऑलमोस्ट हम पहुंच चुके हैं एंड बहुत ही पास हैं। मतलब ओए भाई मत ठोक यार इस कार को, बहुत महंगा कार है, गरीब आदमी। तो जो भी हो, मैं सोच रहा हूँ इतने सारे इंपोर्ट करा रहा हूँ, वो बंदा सिर्फ इतने बड़े बिजनेसमैन होते भी उसके भाई रॉबरीज हुए हैं। सो भाई मेरा हायाबुसा तो ओपन करा है, जितना भी लॉक लगा हुआ हो भाई, ये लॉस सैंटोस है, सो थोड़ा तो केयर करना ही पड़ेगा। मैं इसको गैरेज पे नहीं यहाँ पे रखूंगा, क्योंकि जो भी आएंगे ना उसको पहले ही देखेंगे, वो लो भाई लैम्बोर्गिनी उरूस है इसके पास, तो ऐसा ही कुछ इंप्रेशन आना चाहिए सबका। सो, मैं सोच रहा हूँ मैं थोड़े सा बॉडीगार्ड्स लगा देता हूँ, मैं दिखा दूंगा आप सबको। एंड एक मेड भी रखना है क्योंकि हमारे पास तो कोई नहीं है। हाँ मेड हमारा जो घर के अंदर है वो तो काम करेगा ही, बट बाहर भी कुछ लोग हमें रखना पड़ेगा। एंड ये देखो हमारा बाइक बाहर ही है, सो मैं इसको अभी गराज में घुसा देता हूँ। हमने बाहर ही छोड़ के चले गए थे इसको, बट मैं मॉडिफाई भी कराऊंगा। देख रहे हो भाई कुछ अलग ही एक्सीलरेशन है इसका।
I'm never gonna get used to the silence.
तो पहले मैं इसको साइड करता हूँ। ओ माइकल भैया हेलमेट पहनने का ज़रूरत नहीं है, हम घर पे ही घुसेंगे। तो चलो हमने तो इसको घुसा दिया है। एंड मैं सोच रहा हूँ आज रात के लिए सेफ्टी के लिए मैं अपने लैम्बोर्गिनी उरुस को भी वहाँ पे ही घुसा देता हूँ, क्योंकि कोई पता नहीं है कि कोई आके चुरा के लेके जाए एंड हमारा इतना महंगा कार चला जाए। सो मैं वही कर रहा हूँ अभी जो सोचा है, मैं इसको भी घुसा देता हूँ गराज पे। सो चलो हमने तो रखा दिया है भाई, क्या ही लग रहा है हायाबुसा के पास लैम्बोर्गिनी उरुस। तो हमें हमारा पुराना गैराज भी ठीक कराना होगा, जहाँ पे हमने खरीदा था वो गैराज भी हमें ठीक कराना होगा, क्योंकि भाई उसको भी तो थोड़ा ठीक करना है। बट भाई इंटीरियर दिखाना था मुझे, मैं भूल ही गया। ठीक है, इसके बाद का जो मिशन मैं कंप्लीट करूंगा इससे ही करूंगा। सो मैं इंटीरियर दिखा दूंगा आप सबको। मतलब बाहर का लुक तो देखो यार, गोल्डन कलर। आप लोग सजेस्ट करो कि मुझे कौन सा कलर लगाना चाहिए इसके साथ। तो पहले इसको छोड़ देते हैं। चलो ये तो हो चुका है कंप्लीट। एंड ये भाई ये कार कोई जो कोई चाहता है ले जाओ भाई, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। बस ले जाने के वक्त थोड़ा पैसा छोड़ देना यार। ओ भाई मैंने अपना कार लॉक नहीं किया है, छो भाई साहब चोरी हो जाएगा। अभी के लिए तो लॉक करेंगे पहले, नहीं ये नहीं, चलो हमने कर दिया लॉक। अबे भाई मैं तो यहाँ से ही घुस सकता हूँ ना, क्या कर रहा है माइकल इतना तो।
थोड़ा ध्यान रख। सो चलो देखते हैं, खा पी लेते हैं। नहीं विस्की नहीं पियेंगे अभी खाने के लिए। ओके चलो अभी हम जाते हैं ऊपर एंड uh, मुझे लगता है ऊपर जाके थोड़ा सो लेना चाहिए क्योंकि सुबह भी तो उठना है ना ब्रो। पहले ड्रेस खोल लेता हूँ। तो चलो जो भी हो भाई लोग, कैसा लगा आज का वीडियो? हाँ पता है आज का वीडियो थोड़ा शॉर्ट है, हाँ बहुत बड़ा वीडियो नहीं बना पाया मैं, हाँ बहुत सारा कार्स नहीं दिखा पाया क्योंकि भाई आप सबको पता ही है आपका भाई ठहरा गरीब आदमी, सो थोड़ा काम करके हमें पैसा फिर से थोड़ा इनकम करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम फिर से कोई नया एंड नेक्स्ट जो मेरा टारगेट है भाई, नेक्स्ट जो टारगेट है वो आप सब मत ही बत, मतलब बताओ ही मत, मैं जो इंपोर्ट कराने वाला हूं वो कोई बाइक होगा या कोई स्पोर्ट्स कार होगा जैसे कि लैम्बोर्गिनी सियान और टेरजो, ऐसा कुछ होगा, या और भी हो सकता है, बट कराऊंगा यार नेक्स्ट कुछ दिनों में ही मैं कराने वाला हूं। आप सब कमेंट करके बताओ कितने जल्दी चाहिए आप सबको, मैं उतना जल्दी लाऊंगा वीडियो। तो आज के लिए तो इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा लाइक करना। हमारा लैम्बोर्गिनी उरुस के लिए भाई एक तो लाइक चाहिए हायाबुसा के लिए भी। मैं आप सबको हायाबुसा का स्पीड टेस्ट कराऊंगा एयरपोर्ट में ले जाके एंड उसके साथ थोड़ा सिनेमैटिक व्यू भी दिखाऊंगा, बट कमेंट जरूर चाहिए भाई, कमेंट के बिना कुछ नहीं होगा, जरूर होगा। तो आए हो तो चैनल पे सब्सक्राइब भी कर देना भाई, गरीब का चैनल है। नोटिफिकेशन बटन को हिट कर दो एंड डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पे मैं वहाँ पे मेरा हर एक सोशल मीडिया का लिंक है, जैसे कि इंस्टाग्राम में मैं फोटोग्राफीज वगैरह पोस्ट करता रहता हूँ, ट्विटर में हर एक न्यूज़ पोस्ट करता रहता हूँ, एक फेसबुक पेज है मेरा जहाँ पे अभी तो बहुत कम ही फॉलोअर्स हैं, बट एक दिन आएगा वहाँ पे भी बहुत सारे फॉलोअर्स होंगे। एंड डिस्कॉर्ड सर्वर भी है हमारा, तो भाई जिन लोगों को लगता है कि इस बंदे के साथ थोड़ा गेमिंग भी कर लेना चाहिए, सो डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन करो, मुझसे बात करो, वहाँ पे बात साथ होता रहेगा। तो जो भी हो घर पे रहिए, सेफ रहिए एंड फैमिली का भी ध्यान रखिए, खुद का भी उसके साथ, एंड लॉकडाउन भी मेंटेन करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, सी यू, टाटा, सायोनारा।